आज मैं आप लोग के साथ सेयर करने बाली हूँ बहुत ही हिल्दी एक नास्ता जिसे आप फटा-फट से घर पे बना सकते हैं वो है गाजर का पराठा और साथ में होगा एक बहुत ही यम्मी सा चट्मी तो चलिए रेसिपी को बनाना सुरू करते हैं तिस मज़दार गाजर की पराठा रेसिपी को बनाने के लिए मैं यहाँ पे सबसे पहले एक बोल ले ली हूँ और अब हम आठा को रेडी कर लेंगे तो यहाँ पे मैं नॉर्मल की हूँ का आठा ली हूँ और इसमें पानी आड़ करके इसका बहुत ही अच्छा सा डो रेडी कर लेंगे और फिंट मैं यहां पे एक काप आटा का बना रही हूँ आप लोग अपने क्वेंटिटी की हिसाब से आटे को कम या जादा कर सकते हैं और थोड़ा थोड़ा पानी अड़ करके इसे बहुत ही नरम सा एक डो रेडी कर ले तो देखिए आप लोग से बात करते करते हमारा जो आटा है वो बिल्कुल रेडी हो गया है इसे हम 10 मिनिट के लिए रेश्ट होने के लिए रख देते हैं और इसे कौवर कर देते हैं आ जाते हैं नेक्स टेप पे तो यहां पे मैं ली हूँ तीन गाजर और गाजर का छिलका हम निकाल लिए हैं और इसे अच्छी त से भी ग्रेट कर सकते हैं लेकिन मैं यहां पे छोटे चोटे टुक्रों में इसे काट के मिक्सी ग्राइंडर में इसे ग्राइंड कर लूँगी तो इसलिए गाजर को हम छोटे चोटे चोटे टुक्रों में काट लिए हैं ताकि बहुत ही अच्छी तरह से इसका एक दर-दर सब पेश्ट ready हो जाए तो चलिए गाजर हमारा यहां पर ready हो गिया है अब एक ही बार में सारा गाजर का पेश्ट नहीं बनाएंगे आधा आधा करके बना लेंगे तो इस तरह से गाजर का पेश्ट हम लूग ready कर लिए हैं और देख सकते हैं दरदाराई ही पीसे हैं जादा पेस्ट में ही नहीं किये हैं तो चलिए गाजर को हम इस बोल में एड़ कर देते हैं और बीच बीच में जो ये छोटा-छोटा गाजर का टुकड़ा देखे तो ये निकाल ले अब हम एक प्लेट लेंगे और आजाएंगे निक्स्टेप पे अब हम लेंगे पनीर और पनीर को इस ग्रेटर के मदद से ग्रेट कर लेंगे आप चाहे तो हातों के मदद से भी इसे मैस कर सकते हैं लेकिन ग्रेटर के मदद से ग्रेट करने से ये बहुत ही स्मूद सा बनके रेड़ी हो जाएगा और आसानी से ये मिक्स हो जाएगा और यहां पे मैं 200 ग पनीर को एड़ कर देंगे और पनीर एड़ करने की बाद ही ये गाजर भी एड़ करेंगे लेकिन गाजर से बहुत सारा पानी निकला है तो इसलिए गाजर को इस तरह से थोड़ा सा प्रेस करके पानी हम निकालेंगे और फिर इसमें एड़ करेंगे पानी समयत अगर गाजर क को इसमें एड़ करेंगे तो बहुत ही ज्यादा गीला हो जाएगा तो आप स्टाफिंग आटे में नहीं भर पाएंगे तो इसलिए पानी हम अच्छी तरह से निचोड लेंगे उसके बाद गाजर को एड़ करेंगे देख सकते हैं कितना सारा पानी निकला है तो अब हम इसमे एड़ कर देंगे मसाला तो सबसे पहले जीरा एड़ कर देंगे आधा चुटे चमच स्वादनुसर नमक अजवाइन आधा चुटे चमच कस्मीरी जेट चिली पाउडर आधा चुटे चमच हल्दी पाउडर चुटकी भर और एड़ करेंगे जीरा पाउडर और धनिया पा नास्ता के बक्त बना सकते हैं बहुत ही हेल्दी एक नास्ता बनके रेडी हो जायागा और यकीन मानिए सबी को बहुत ही पसंद आने वाला है यह गाजर का पराठा तो इस तरह से मिक्स करने के बाद आप इसमें हरी मिर्च और फ्रेज धनी के पत्ते भी एड़ कर दे हरी मिर से हम एक एक करके लुईया कर लेंगे और फिर यह स्टाफिंग को इसमें एड़ कर देंगे तो आप देख सकते हैं आटा हमारा बहुत ही अच्छी तरह से रेडी हो गया है अब इस लुईया में थोड़ा सा सूखा आटा हम ले लेंगे और उसके बाद यह जो मोटा उंगल कर देंगे तो आप देख सकते हैं इस तरह से प्रेस प्रेस करके स्टफिंग को इसमें एड़ करना है और उसके बाद आटे को बहुत ही अच्छी तरह से मोड लेना है ताकि स्टफिंग बेलने के टाइम बाहर ना आ जाए तो इस तरह से आप प्रेस कर ले और स्टफिंग को अच्छी तरह से cover कर ले तो यहाँ पे हमारा जो stuffing वाला लुया है वो पराठा के लिए बिलको रेडी हो गया है अब है इसे बेलने की बारी तो यहाँ पे चाकी और बेलन ले लिये हैं अब यह जो लुया हम लोग रेडी किये हैं उसमें थोड़ा सा सूखा आटा आप आड़ कर ले उसके बाद हातों से थोड़ा सा इसे पहले ही प्रेस कर ले और बस बेलन की मदद से हलके हातों से इसे गोलाकार में बेल ले आप चाहे तो स्कौयर या त्रिकोन सेब में भी इसे बेल सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पे गोली बेली हूँ तो इस तरह से सारे पराठा को ह घी भी धाल कर सकते हैं। इसके अलावा सरसो काुओ तील में भी चाछें म一दा सीफुछ लूक मैं और यूंद इसी तरह से विक्ता और लूकुत से अच्छी तरह से फ्राई कर लेगे करें। पराठा बिलको रोटी जैसा फूलने लगा है तो यह आप घर पे एक बाद जरूर ट्राइ करें बहुत ही टेस्टी बहुत ही यम्मी लगता है तो इस तरह से सारे पराठा को हम रेडी कर लिये हैं अब हम पराठे के साथ सर्फ करने वाले चट्नी या फिराइता जो भी आपक कोटी चमच काली मीर्च वान फोर टीस्पून कस्मिरी रेट चिली पाउडर और काला नमक एड़ करके इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले और रेडी कर ले तो कैसा लगा आज का यह रेसिपी कोमेंट बॉक्स में जरूर बताना और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक औ और सेयर करना ना भूले और मेरे चैनल को प्लीज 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 सब्सक्राइब करके जाए तो फिर मिलता है एक नही रेसिपी के सब थैंक यू